नमस्कार प्यारे साथियों, स्वागत है आपका प्यारे से चैनल Techby SP में। दोस्तों इस वीडियो में बात करेंगे jharkhand Abua Awas Yojana का फॉर्म। बहुत सारे भाई जो है गलत फॉर्म भर दे रहे हैं, जिनके कारण से वो वंचित रह जाएंगे। बहुत सारे भाइयों ने कमेंट करा कि सर जो है पूरा स्टेप बाय स्टेप बता दीजिए फॉर्म को किस तरह से भरना है। दोस्तों आप लोगों को भी ये गलती नहीं करनी है। अगर आप ये गलती कर देते हैं तो फॉर्म भरते समय तो आप रह जाएंगे वंचित। दोस्तों तो वीडियो शुरू करने से पहले मेरा आपसे एक ही रिक्वेस्ट है, अगर आप मेरे चैनल पर अभी तक नए हैं तो प्लीज़ चैनल को लाइक कर लीजिए, सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन दबा लीजिए। इससे क्या होगा कि abua Awas Yojana से जितनी भी अपडेट आएंगे मैं आप लोगों को देता रहूँगा। तो आइए दोस्तों समय ना गंवाते हुए चलते हैं सीधे आप लोगों को बताते हैं कि स्टेप बाय स्टेप किस तरह से फॉर्म को फिलअप करना है, कहाँ पे वो गलती आप लोगों को नहीं करनी है। तो आइए दोस्तों सबसे पहले अगर आपके पास ये फॉर्म कहाँ से पाना है तो मैं आपको अपने टेलीग्राम के चैनल में दे दूँगा, वहाँ से आप जा करके डाउनलोड कर सकते हैं। तो दोस्तों आइए चलते हैं सीधे अपने टेलीग्राम पे लेकर, लेकर चलता हूँ मैं आप लोगों को, वहाँ से आप लोगों को दिखाता हूँ कि किस तरह से फॉर्म को फिलअप किया जाएगा। तो दोस्तों आपको क्या करना है, आप देखेंगे यहाँ पर just one, one second wait करेंगे। तो यहाँ पर देखेंगे पीडीएफ हमारा खुल के आ गया है। थोड़ा सा वेट करेंगे दोस्तों। तो आप देखेंगे यहाँ पे आपको जो है पूरा का पूरा फॉर्म जो है तीन पेज में देखने को मिल जाएगा। फॉर्म को आपको फॉर्म आप जो है मेरे टेलीग्राम और डिस्क्रिप्शन में जा कर के ले लीजिएगा, वहाँ से मिल जाएगा। तो दोस्तों जो है सबसे पहला स्टेप आपको ग-, ये गलती नहीं करनी, अगर आज फॉर्म आज फिलअप कर रहे हैं आप तो डेट आपकी आज होनी चाहिए। अगर आज फिलअप करके कल जो है जमा कर रहे हैं तो उसको जो है दोस्तों कल का डेट होना चाहिए, नहीं कि फॉर्म को आज भर रहे हैं तो आज ही डेट डालने और कल। तो सबसे पहले लोग तो गलती यहाँ पर कर रहे हैं। आवेदन संख्या जो है दोस्तों डालना है, यहाँ पर अपना जिला डाल लेना है, प्रखंड जो भी आपको वहाँ पर, यहाँ पर आपको अपना प्रखंड डालना है और यहाँ पर आपको अपना पंचायत डालना है। यहाँ पे आप अपने पंचायत का नाम डालेंगे, जो भी ग्राम पंचायत हो। यहाँ पे अपने गांव का नाम या शहर का नाम, अगर आप शहर से हैं तो शहर का, नहीं तो गांव के, गांव से हैं तो गांव का नाम। अब आपको क्या करना है, यहाँ पर देखेंगे अब लाभुक का नाम, यानी तो यहाँ पे आपको अपना नाम डालना है, जि-, मतलब जिसके नाम से आप आवास योजना का फॉर्म भर रहे हैं, यहाँ पर आपको अपना नाम डालना है। उसके बाद आपको क्या करना है, यहाँ पर पिता या पति का नाम, यहाँ पर पिता या पति का नाम डालना है, पिता या पति का नाम। यहाँ पे जो है पुरुष महिला जो भी हो इस पर क्लिक करना है आपको, जिसके नाम से आप भर रहे हैं, अगर महिला है तो महिला, यहाँ पे लिंक को आप सेलेक्ट करना है। यहाँ पे आपको वर्ग सेलेक्ट करना है, कौन से कैटेगरी से आप हैं, एस, एस सी से हैं, एस टी से हैं या माइनॉरिटी से, जो भी है आप यहाँ से आप अपना वो कैटेगरी को जो है सेलेक्ट करेंगे। यहाँ पर अपना डेट ऑफ बर्थ डालेंगे, जैसे मान लीजिए आपका तीन आठ, तीन आठ है तो तीन आठ उन्नीस सौ पंचानवे ऐसे डालेंगे आप। और यहाँ पे उम्र को कैलकुलेट करके आपको लिखना है, माना आपका सत्ताईस साल हो तो सत्ताईस साल यहाँ पर आपको जो है उम्र कैलकुलेट करके लिखना है। अब यहाँ पे पर आप देखेंगे जॉब कार्ड नम-, नंबर, यानी आपके पास अगर जॉब कार्ड है मनरेगा वाला तो यहाँ पे आपको जो है कार्ड नंबर डाल देना है, जॉब कार्ड नंबर। और यहाँ पे आपको आएगा आधार कार्ड नंबर, यहाँ पे आपको अपना आधार कार्ड नंबर डालना है। अब नीचे क्यों आएंगे आप, खाता संख्या यहाँ पे आपको डालना है, अपने बैंक अकाउंट का खाता संख्या है दोस्तों, जो कि पूरे ग्यारह अंक का होना चाहिए। और I F S C code दोस्तों जो है बहुत बारीकी से डालिएगा दोस्तों, चूँकि बहुत सारे भाई जो है I F S C code डालते समय गलती कर देते हैं तो उनका पेमेंट उसके कारण से नहीं आ पाता है। तो यहाँ पे जो है I F S C code आपको बहुत ध्यान से और अपने अकाउंट नंबर को जो है बहुत ध्यान से फिलअप करना है। अब बाकी आप आपके बैंक का नाम क्या है, अगर बड़ौदा बैंक है, जो भी बैंक हो आपका, यहाँ पे आप अपने बैंक का नाम रखेंगे। यहाँ पे जो है दोस्तों आपको जो है अपना मोबाइल नंबर फिलअप कर देना है। और नीचे की ओर आएंगे आप तो यहाँ पे अपने राशन का राशन कार्ड का जो है पूरा ब्यौरा आपको दे देना है कि कितने लोग एक परिवार में हैं, यहाँ पे कौन-कौन से हैं, सभी को जो है अगर इसमें आपके मुखिया परिवार के मुखिया कौन है, उनकी माता का नाम क्या है, जन्मतिथि, आपसे क्या संबंध, जो फॉर्म भर रही हैं उनसे क्या संबंध है, जिनके नाम से फॉर्म फिलअप किया जा रहा है उनसे क्या उनका संबंध है। फिर आप जो है दूसरे मेंबर का नाम लिखेंगे घर के, यानी जिसी तरह इसी तरह से आप जो है आपको अपने परिवार का नाम यहाँ पर डाल देना। अब बात आती है आय में स्रोत, आपकी आय में स्रोत टोटल स्रोत कितनी है दोस्तों, यानी एक माह एक माह की आपकी स्रोत कितनी है। तो आप लोगों ने आय प्रमाण पत्र बनवाया होगा, इनकम सर्टिफिकेट दोस्तों, तो हम उसमें आपको लिखा होगा बहुत छत्तीस सौ या बयालीस सौ जो भी हो, वहाँ से देखेंगे आप तो छत्तीस सौ जो भी होगा वहाँ पर आप डाल देंगे, वहाँ पर आपका पूरा बायोडाटा मिल जाएगा अपने आय प्रमाण पत्र में जा करके देख करके, वहाँ से देख करके फिलअप करिएगा दोस्तों। ऐसा नहीं है कि आप लोग जो है आप खुद से डाल दीजिएगा कि मेरा तो इतना है, मेरा आपको दस हज़ार कमाते दस हज़ार डालेगा नहीं, जो आय प्रमाण पत्र में आपका है उसी को आप यहाँ पर फिलअप करिएगा। वर्तमान में आवास की स्थिति, यानी आपके पास आवास है तो हाँ करेंगे, अगर नहीं कच्चा आवास है तो हाँ करेंगे, अगर कुछ भी नहीं है तो आप नहीं नहीं करेंगे। अगर आपके पास कच्चा आवास है दोस्तों तो कच्चे आवास पे आपको क्लिक करना है, तो बेहतर है कि आप कच्चे आवास पे क्लिक कर दीजिएगा। ऐसा नहीं आज के डेट में किसी के पास आवास नहीं होगा, आवास तो सबके पास रहता है लेकिन कच्चा आवास रहता है, ठीक ना। अगर आपके पास आवास विहीन है, आपके पास आवास नहीं है तो यहाँ पर हाँ कर देंगे, नहीं तो नहीं पे क्लिक करेंगे। और अगर आपके पास पक्का आवास में कितने कमरे हैं, अगर आपके पास पक्का आवास है एक कमरे हैं तो एक कमरा लिख दीजिएगा, लेकिन जहाँ तक अगर आपको लाभ लेना है दोस्तों तो आपको कच्चा आवास पे ही क्लिक कर देना है, पक्का आवास पे कुछ भी नहीं करना है आप लोगों को। अगर है तो आवास में कितने कमरे हैं ये सब आपको नहीं डालना है, अगर बाय the way आपको डालना हो तो डाल दीजिएगा, लेकिन मेरे अनुसार अगर दोस्तों कच्चा आवास पे क्लिक करेंगे तो बेटर रहेगा योजना का लाभ लेने के लिए। अब आवास बनाए जाने वाले ज़मीन का विवरण, आप कहाँ पर जो है आवास बनाएंगे दोस्तों, उसका जो प्लाट संख्या यानी खसरा खतौनी में जो नंबर होता है उसको आप यहाँ पर डाल देंगे, कितने नंबर का है, गाटा संख्या यहाँ पर डाल देंगे आप। क्या भूमि विवादित है, अगर भूमि विवादित है तो हाँ, नहीं है तो नहीं, आप उसको काट दीजिए, काट देंगे, नहीं पे क्लिक कर देंगे। क्या आप आदिम जनजात जनजाति है, अगर आप हैं तो हाँ, नहीं तो नहीं करें। क्या कानूनी तौर पर रिहा किए गए बंधुआ मजदूर हैं, तो अगर आप बंधुआ मजदूर हैं तो हाँ, नहीं तो नहीं। तो दोस्तों ये सब नहीं नहीं ही किया जाएगा। क्या आप दिव्यांग हैं, अगर आप दिव्यांग हैं दोस्तों तो इस पर आप बेसिकली हाँ करना ना भूलिएगा। दिव्यांग हैं तो आपको हाँ लिखेंगे तो बहुत जल्दी आपको योजनाओं का लाभ मिलेगा, नहीं तो अगर नहीं है तो नहीं कर देंगे। क्या आप प्राकृतिक आपदा के शिकार हैं, अगर आप प्राकृतिक आपदा के शिकार हैं तो हाँ, नहीं तो नहीं। और नीचे की ओर आएंगे दोस्तों, आपको देखेंगे क्या आपके पास पूर्व में पक्का आवास है अथवा दिनांक एक नब्बे से के उपरांत राज्य सरकार द्वारा अगर कभी भी आवास पाए हैं प्रधानमंत्री योजना के आवास के अंतर्गत, तो इस इस पे आपको पूछ रहा है कि कौन कौन सा भीमराव अंबेडकर आवास योजना, बिरसा आवास योजना, इंदिरा आवास योजना इत्यादि का लाभ मिला है। अगर मिला है तो हाँ, नहीं तो नहीं। क्या इस पर तो नहीं, ठीक है दोस्तों। क्या आपके परिवार में चार पहिया वाहन या मछली पकड़ने वाली नाव है? अगर है तो हाँ, नहीं तो नहीं। तो दोस्तों आपको ये सब कुछ नहीं करना, नहीं नहीं करना है। इस पे से जो भी इंपॉर्टेंट है मैं उसको बताऊंगा कि किस पे हाँ करना है। क्या आप परिवार में कोई एक सरकारी वेतन कर्मी है तो इस पर नौकरी है तो इसको आप नहीं नहीं करना है, हाँ नहीं कर देना है दोस्तों, हाँ नहीं करना है आपको। क्या आपके परिवार में कोई सदस्य चुनाव द्वारा जनप्रतिनिधि चयनित किया गया है? इसमें आपको नहीं करना है। क्या परिवार में कोई सदस्य आयकर इनकम टैक्स दाता है? नहीं करना है। क्या परिवार का कोई सदस्य व्यवसायिक कर देता है? नहीं करना है दोस्तों। क्या परिवार में रेफ्रिजरेटर है? इसको भी आपको नहीं करना है दोस्तों। क्या आपके परिवार में दो पॉइंट पाँच एकड़ का ज़्यादा संचित भूमि न्यूनतम सिंचाई उपकरण के साथ है? तो इसमें भी नहीं करना है। क्या आपके पास परिवार में पास पाँच एकड़ का ज़्यादा सिंचित भूमि है? इसको भी नहीं करना है दोस्तों। अगर आप हाँ कर देते हैं, अगर आपके पास है हाँ कर देते हैं तो आप योजना से वंचित रह सकते हैं दोस्तों। यहाँ पर आपको स्वयं का घोषणा करने को आएगा कि मतलब मेरे द्वारा सब कुछ सही है, गलत सूचना जिम्मेदार हूँ, मेरे द्वारा सब कुछ। इस पर आपको क्या करना है, यहाँ पे आपको अपना अंगूठा और हस्ताक्षर कर देना है। और यहाँ से आपको जो है नीचे की ओर आएंगे तो तिथि फिर डाल देनी है, जिला पंचायत प्रखंड यहाँ पर भी डाल करके जो है आपको पूरा क्या कर देना है, इसको फिलअप कर देना है। नीचे आएंगे चेक लिस्ट पे, मनरेगा जा यहाँ सब कुछ भरने के बाद दोस्तों सब कुछ आपको समझ में आ रहा होगा। तिथि यहाँ पर डालना है, आवेदन संख्या डालना है, जिला जिला डालना है, प्रखंड डालना है, पंचायत डालना है, गांव डालना है, अपना नाम मतलब जिसके नाम से आप आवास योजना abua Aawas Yojana ऑनलाइन करें उसका नाम डालना है, पिता या पति का नाम देना है, एस सी से तो एस सी एस टी जो भी है आप उसको डालना है। अब आपको देखेंगे यहाँ पर चेक लिस्ट में हाँ नहीं करना है। अगर आपके पास मनरेगा कार्ड है तो उसकी आप फोटो कॉपी लगाएंगे, उसकी फ़ोटो कॉपी आप यहाँ पर डाल करके इस पर हाँ करेंगे दोस्तों। स्वयं प्रमाणित मतलब अभी उस पर आप नीचे की ओर साइन करके आप रखेंगे दोस्तों, ठीक है ना। आवेदनकर्ता के आधार कार्ड की छाया प्रति, अपने आधार कार्ड की एक फ़ोटो कॉपी भी लगा दीजिएगा उसमें, उस पर जो है नीचे साइन कर दीजिएगा। और आवेदन कर, कर्ता के वर्तमान चलो पासबुक की फ़ोटो कॉपी, पासबुक की फ़ोटो कॉपी करके नीचे आप उस पर भी साइन, नीचे की ओर आप साइन अपना कर दीजिएगा। जिसके नाम से होगा, ऐसा नहीं दोस्तों मैं आप अपना करेंगे, जिसके नाम से आप फॉर्म भरवाएंगे उसी के उसी का साइन होगा। पारिवारिक विवरण यानी आपके राशन कार्ड का जो है विवरण यहाँ पर लगा देंगे, ठीक ना, उसमें साइन नहीं करनी है। आवेदनकर्ता का चलंत मोबाइल नंबर, हाँ उसको कर देंगे आप। यहाँ पर आवेदक का हस्ताक्षर अथवा अंगूठा, हस्ताक्षर या तो करवाएंगे, अगर साइन करते तो साइन, नहीं तो अंगूठा लगा देंगे। तो इसी तरह से दोस्तों आपका फाइनल सबमिट हो गया। दोस्तों स्टेप बाय स्टेप आप इसी तरह से फॉर्म को फिलअप करिएगा। अगर थोड़ी सी भी गलती करते हैं दोस्तों तो आप आवास योजना का लाभ नहीं ले पाएंगे। I hope ये वीडियो आपको पसंद आएगा, पूरी तरह से आप फॉर्म को भरना सीख गए होंगे। उम्मीद है आप लोग भर लेंगे स्टेप बाय स्टेप। तो प्लीज़ जाते जाते चैनल को लाइक और सब्सक्राइब कर लीजिए दोस्तों। जो भी जानकारी आएंगी मैं आप लोगों को देता रहूँगा। धन्यवाद, जय हिंद।